नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by NIRAJ sir में। जैसा कि सभी को पता होगा 20 जनवरी 2020 कुछ विशेष रहा। 20 जनवरी 2020 को एक नया चेहरा एक नए नाम के साथ उभरा। दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कहने का तात्पर्य ये है कि प्राथमिक सदस्यों के मामले में, यानी प्राथमिक सदस्यता के मामले में दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है BJP. ठीक है, BJP. जन्म इसका कब हुआ, यानी गठन कब हुआ, तो 6 अप्रैल 1980 को। अभी टोटल टोटल 20 साल लगभग होने वाले हैं पार्टी को, 20 साल इधर और 20 साल इधर, यानी 40 साल टोटल टोटल होने वाले हैं। और इस 40 वर्ष में टोटल 11 अध्यक्ष दे चुके हैं। ठीक है, ग्यारहवें क्रम के अध्यक्ष JP NADDA जी बन गए हैं। अभी तक कार्यकाली अध्यक्ष थे, अब इन्हें परमानेंट बना दिया गया है। ठीक है, 3 साल कार्यकाल रहेगा। आइए देखते हैं JP NADDA जी को। ये हैं JP NADDA और ये हैं अमित भाई शाह। ठीक है, गृह मंत्री हैं वर्तमान मोदी टू गवर्नमेंट में, और JP NADDA Modi one government में क्या थे आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए आगे हम बता भी देंगे क्या थे वो। तो स्वास्थ्य मंत्री बनाए गए थे JP NADDA, ठीक है, 2014 में। आइए देखते हैं क्या था BJP का इतिहास। तो BJP 20 जनवरी 2020 से रिलेटेड करंट अफेयर्स है, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए गए हैं JP NADDA, कार्यकाल इनका 3 वर्ष का रहने वाला है। BJP प्राथमिकता जो सदस्यता दिलाने का मामला है उसके मामले में दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है BJP. ठीक है, सबसे ज़्यादा सदस्य इस समय BJP के कार्यकर्ता हैं। ठीक है, ध्यान रखना है, 303 सीटों के साथ इस समय वर्तमान में मोदी गवर्नमेंट है। BJP के केवल 303, BJP के केवल 303 कैंडिडेट्स केवल BJP के हैं। जिसमें अगर बात करते हैं सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस की, तो कांग्रेस इस समय बावन, बावन सीटों पर सिमटी हुई है कांग्रेस। ठीक है, ध्यान रखना है। 1980 में जब जनता पार्टी टूटी तब BJP का गठन हुआ। गठन किसने किया, तो BJP की स्थापना 6 अप्रैल 1980 को अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी। ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी BJP के पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष भी थे। राष्ट्रीय अध्यक्ष के कार्यकाल इनका क्या था, तो 1980 से 1986 लगातार 6 वर्ष ये कार्यकाल पे पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे और पार्टी को थोड़ी सी ऊंचाइयों तक पहुंचाने का कार्य किया। हालांकि विफल रहे और खुद लोकसभा चुनाव हार भी गए थे। ठीक है, 1984 जब BJP पहले लोकसभा चुनाव लड़ रही थी तभी इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी और हत्या की सहानुभूति के मामले में कांग्रेस को बहुत बड़ी जीत मिली। ठीक है, और उस समय BJP मात्र 2 सीटों पे समेट गई। लेकिन नई पार्टी थी, नया जज्बा था, फिर भी अटल बिहारी वाजपेयी ने हार नहीं मानी और लगातार परिश्रम करते रहे।
तीन बार सीएम पीएम बने हैं, ठीक है, पीएम तीन बार बने हैं लगातार, देश के तीन पीएम बने हैं ये। उन्नीस सौ छियानवे में तेरह दिन तक रहे हैं, अट्ठानवे में भी बने और उसके बाद फिर निन्यानवे से चार तक लगातार तेरह मई दो हज़ार चार तक पीएम थे देश के, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी। तो सबसे पहले अध्यक्ष थे अटल बिहारी वाजपेयी BJP के, ठीक है, और BJP के जन्मदाता भी यही हैं, अटल बिहारी वाजपेयी। देन अगले स्टेप में जो अध्यक्ष आते हैं दूसरे क्रम के, लाल बहादुर लालकृष्ण आडवाणी, लालकृष्ण आडवाणी ये तीन बार अध्यक्ष रहे हैं। सबसे अधिक कार्यकाल के अध्यक्ष भी यही हैं। BJP के इतिहास में सबसे ज़्यादा कार्यकाल के अध्यक्ष, सबसे ज़्यादा समय तक राष्ट्रीय अध्यक्ष यही रहे हैं। उन्नीस सौ छियासी से नब्बे तक, तिरानवे से अट्ठानवे तक और दो हज़ार चार से पाँच तक रहे हैं ये राष्ट्रीय अध्यक्ष, ठीक है, सबसे लंबा कार्यकाल इनका रहा है। इन्हीं के दरमियान उन्नीस सौ नवासी में जब लोकसभा चुनाव हुआ था उस समय पार्टी जीत के आई थी पचासी सीट, ठीक है, पचासी सीटों के साथ जीत के आई थी। और जब वाजपेयी जी इसके हेड थे तो दो सीट, ठीक है, चौरासी में दो सीट और नवासी में पाँच साल बाद पचासी सीट, और फिर छियानवे में, ठीक है, छियानवे में यानी सात साल बाद फिर जीत के आई एक सौ इकसठ सीट, ठीक है, एक सौ इकसठ सीट। और छियानवे में गवर्नमेंट बनी थी, पीएम बने थे पार्टी स्थापत्य यानी अटल बिहारी वाजपेयी जी। तेरह दिन गवर्नमेंट चली, गिर गई, फिर चुनाव हुआ, उसमें देखा गया, उसमें अगला टर्म देखते हैं। तब तक फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष चेंज हुए तो हो चुके थे BJP के मुरली मनोहर जोशी BJP के तीसरे अध्यक्ष बने थे। राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात हम लोग करते हैं, अध्यक्ष का मतलब यही है। उन्नीस सौ इक्यानवे से तिरानवे तक राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे। इक्यानवे में जब आम चुनाव हुआ है, आम चुनाव हुआ लोकसभा का, उसमें एक सौ बीस सीटों के साथ BJP बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी, ठीक है। मुरली मनोहर जोशी एकता यात्रा, एकता यात्रा निकाले थे जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, सोलह राज्यों का भ्रमण किया और खूब तगड़े से अपना जनाधार बटोरने में कामयाब रहे। उसके बाद कुशाभाऊ ठाकरे आए। कुशाभाऊ ठाकरे ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार तक राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं BJP के, ठीक है, BJP के। BJP स्थापना छह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी, पूछा गया है एक बार क्वेश्चन, ध्यान रखना है, छह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी स्थापना किसने की थी? तो अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी। पहले अध्यक्ष कौन थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी ही थे, अस्सी से छियासी तक रहे हैं, ठीक है। कुशाभाऊ ठाकरे अट्ठानवे से दो हज़ार तक राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तीन को इनका निधन भी हो गया है, ध्यान रखना है। देन अगले स्टेप पे अगले अध्यक्ष आते हैं बंगारू लक्ष्मण। तो बंगारू लक्ष्मण दो हज़ार से दो हज़ार एक तक राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। देन अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष चेंज हो जाते हैं के जनाकृष्ण मूर्ति। के जनाकृष्ण मूर्ति चौदह मार्च दो हज़ार एक को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं और जून दो हज़ार दो तक राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हैं। पच्चीस सितंबर दो हज़ार सात को इनका भी देहावसान हो जाता है के जनाकृष्ण मूर्ति का, ठीक है। तब नए अगले अध्यक्ष बनते हैं एम वेंकैया नायडू। एम वेंकैया नायडू ये ऐसे अध्यक्ष हैं जो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में जब उनका तीसरा कार्यकाल चल रहा था 2004 तक चला है, ठीक है, और 2004 में कब तक चला है तो वो 13 मई 2004 तक पीएम थे, पीएम थे 13 मई 2004 तक पीएम थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। और ठीक है, 1 जुलाई 2002 से 5 अक्टूबर 2004 तक राष्ट्रीय अध्यक्ष थे एम वेंकैया नायडू। पार्टी को थोड़ी सी ऊंचाइयों पर तो ले गए, बट बहुत अच्छा कार्य नहीं रहा। नितिन गडकरी ने पार्टी को नई ऊंचाई दी, ठीक है, नितिन गडकरी ने पार्टी को बहुत बड़ी ऊंचाई दी। 2010 से 2013 तक BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं BJP के, और कर्मठ जुझारू प्रत्याशी के रूप में कार्य किए हैं, सत्यनिष्ठा के साथ कार्य किए हैं और BJP को नई ऊंचाइयों तक ले जाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। ठीक है, अगले स्टेप पे आते हैं राजनाथ सिंह, वर्तमान के रक्षा मंत्री और इससे पहले गृह मंत्रालय देख चुके हैं मोदी वन में। ठीक है, तो ये दो बार लगातार राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, 2005 से 2009 और 13 से 14। ठीक है, 14 यानी 14 के बाद ही अमित शाह राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं, तो यानी उन्होंने किससे पदभार ग्रहण किया था, तो राजनाथ सिंह ने उन्हें पदभार दिया था। ठीक है, तो 28 अक्टूबर 2000 को यूपी के सीएम भी बने थे। ध्यान रखना है, यूपी स्पेशल की तैयारी में ये डाटा इंपॉर्टेंट है। 28 अक्टूबर 2000 को यूपी के सीएम बने थे राजनाथ सिंह। देन दो कार्यकाल देखने के बाद वर्तमान में रक्षा मंत्री है, ध्यान रखना है, तेजस में उड़ान भरने वाले भी पहले रक्षा मंत्री हैं। अमित शाह की अगर बात करते हैं तो अमित शाह सबसे बड़ा कार्यकाल और सबसे अच्छा कार्यकाल। अगर सबसे बड़ा कार्यकाल की बात की जाएगी तब तो लाल कृष्ण आडवाणी आएंगे, क्योंकि तीन कार्यकाल देखे हैं, छियासी से नब्बे, तिरानवे से अट्ठानवे और चार से पाँच। ठीक है, लेकिन अगर अमित शाह की बात की जाए तो चौदह से उन्नीस, पाँच साल तो रहे हैं, बट इनका कार्यकाल बहुत अच्छा रहा है। तीन सौ प्लस सीटों पे जीत दर्ज कराई थी, तीन सौ तीन सीटों पे अकेले दम पे BJP 2019 के लोकसभा चुनाव में जीती है। ठीक है, और 2019 के लोकसभा चुनाव में यूपी, यूपी के जो प्रभारी बनाए गए थे वो JP NADDA ही बनाए गए थे, और JP NADDA इसी में थोड़ा सा पॉपुलर हुए हैं। तो अमित शाह के कार्यकाल में नौ राज्यों में सरकार बनी, लगभग सत्तर परसेंट एरिया में, भारत के सत्तर परसेंट एरिया पे BJP शासन कर रही थी। BJP शासन की है इन्हीं के दमखम में, अमित शाह के दमखम में ये सारे कार्य हो पाए हैं। ठीक है, और सत्तर परसेंट पे लगभग लगभग BJP का झंडा लहराया है। बात करते हैं 2016 में, तो असम पूर्वोत्तर का क्षेत्र है, पूर्णतः बहुमत से BJP की सरकार है। ठीक है, और वर्तमान में अगर बात करते हैं यूपी की, तो यूपी विधानसभा चुनाव में इकतालीस परसेंट एकल मत के साथ सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी और 325 सीटों पर जीत दर्ज की थी अमित शाह के नेतृत्व में। ठीक है, अमित शाह यूपी प्रभारी बनाए गए थे, 325 सीटें जीते थे। पिछले चार दशक की सबसे बड़ी जीत है ये, किसी भी पार्टी की पिछले चार दशक की सबसे बड़ी जीत है विधानसभा में यूपी में। ठीक है, अब बात करते हैं सत्रहवीं लोकसभा की। सत्रहवीं लोकसभा में मैंने पहले ही बताया कि तीन सौ तीन सीटों पर जीती, उस समय BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ही थे, ठीक है। आप जगत प्रकाश नड्डा की बात कर लेते हैं। JP NADDA बीस जून दो हज़ार बीस को, बीस जनवरी दो हज़ार बीस को, सॉरी, बीस जनवरी दो हज़ार बीस को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए गए हैं। कार्यकाल इनका तीन साल का रहने वाला है। जून दो हज़ार उन्नीस में कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए थे, ठीक है। JP NADDA का जन्म पटना, जो कि बिहार की राजधानी है, वहाँ पे हुआ था। इन्होंने अपनी मूलभूत पढ़ाई जो है पटना यूनिवर्सिटी से बीए की पढ़ाई की है और उसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश से एलएलबी की उपाधि धारण की है। अगर जन्म की बात करते हैं तो JP NADDA दो दिसंबर उन्नीस सौ साठ को पैदा हुए थे पटना में, ठीक है। अगर बात करते हैं इनका कैसे रुतबा बढ़ा है, तो JP NADDA का रुतबा कैसे बढ़ा, ये पार्टी में कैसे इतने चर्चित चेहरे बने हैं, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में BJP युवा मोर्चा के अध्यक्ष बनाए गए। इक्यानवे में BJP युवा मोर्चा के अध्यक्ष थे। एबीवीपी से जुड़े हैं, ठीक है, एबीवीपी से जुड़े हैं, ध्यान रखना है। इसी के बल पे थोड़ा सा और हाईलाइट हुए हैं, इनका राजनीतिक करियर इसी से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, और वो भी हिमाचल प्रदेश के यूनिवर्सिटी से। दो हज़ार दस में ये राष्ट्रीय महामंत्री बनाए गए, तब थोड़ा सा इनका कद बढ़ाया गया, राष्ट्रीय लेवल पर पहुँचे, ठीक है। उसके बाद दो हज़ार चौदह में संसदीय समिति का सचिव बना दिया गया, तब तो इनका कार्यकाल और भी बढ़ गया, समझ लो कद बढ़ा। मोदी और अमित शाह का उस समय नेतृत्व चल रहा था, लाल कृष्ण आडवाणी थोड़ा थके बैठे हुए थे और उसमें इन्होंने मोदी और शाह का दिल जीता। साथ ही साथ दो हज़ार चौदह में मोदी वन गवर्नमेंट में स्वास्थ्य मंत्री बनाया गया। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में यूपी, यूपी का प्रभारी बनाया गया और यूपी में लगभग तिरसठ सीटों पे, लगभग तिरसठ, साठ प्लस सीटों पे जीत दर्ज कराई थी इन्होंने, और तभी से इनका चेहरा थोड़ा सा हाईलाइट हुआ और उसके बाद इन्हें स्पेशली कार्यकाल भी मिल गया था। जून दो हज़ार उन्नीस में इन्हें कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में मनोनीत किया गया। अब, अब तो बीस जनवरी दो हज़ार बीस को वर्तमान में इन्हें भाजपा, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, प्राथमिकता सदस्यता के मामले में दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे ज़्यादा सदस्य हैं BJP के, ठीक है, तो उसमें इन्हें ये जानकारी मिली और उसके साथ अभी BJP के वर्तमान में प्रदेश अध्यक्ष नहीं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, ठीक है। इनके सामने जो चुनौती है वो सबसे पहली चुनौती है दिल्ली विधानसभा चुनाव। अरविंद केजरीवाल सबसे बड़ा मुद्दा है यहाँ पे, ध्यान रखना है। तो इनसे इन्हें जीत दिलानी है, कैसे जीतेंगे ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। दूसरा बिहार चुनाव है, पश्चिम बंगाल चुनाव है, तमिलनाडु चुनाव है, उत्तर प्रदेश चुनाव है, साथ ही साथ पंजाब में भी चुनाव है और पूर्वोत्तर के कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। तो इन्हीं के तीन कार्यकालों में यानी तीन वर्ष में ये सारे चुनाव होने, तो इनमें कितना इजाफा कर पाते हैं, BJP का परचम कहाँ तक ले जाते हैं, ये इनके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ये अगर बात की जाए तो व्यक्तिगत क्रम में ग्यारहवें नंबर के BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं। इनसे पहले अमित शाह थे, इनसे अमित शाह से पहले राजनाथ सिंह थे, अमित राजनाथ सिंह से पहले नितिन गडकरी थे। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी संस्थापक ही थे, ठीक है। संस्था छः अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को जन्म हुआ BJP का, भारतीय जनता पार्टी जनता पार्टी से टूटी, ठीक है। तो अटल बिहारी वाजपेयी, फिर आडवाणी, फिर मुरली मनोहर जोशी, फिर कुशाभाऊ ठाकरे, फिर बंगारू लक्ष्मण, फिर के जना कृष्णमूर्ति, फिर एम वेंकैया नायडू, फिर नितिन गडकरी, फिर राजनाथ सिंह, फिर अमित शाह, फिर JP NADDA. वर्तमान में ग्यारहवें क्रम के JP NADDA जी अध्यक्ष हैं, ठीक है। JP NADDA हिमाचल प्रदेश से संबंध रखते हैं, ध्यान रखना है। मोदी वन गवर्नमेंट में स्वास्थ्य मंत्री थे और वर्तमान में BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष निर्वाचित हो चुके हैं, ठीक है, निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं, ध्यान रखना है। ये थी इतनी जानकारी। अगर चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे और चैनल का आप भरपूर लाभ ले सकें। धन्यवाद।